शादी समारों में पहुँचकर चोरों ने उड़ाये लाखों के जिवरात शादी समारों का युजन था इसमें श्टेज परबरमाला के दरान चोरों ने एक बैग जिसमें करीब तीन लाख पच्चास जार के गहने और अठारा सो रुपए मोबाइल फून लेकर चुमपत हो गए घटना के संदर में होटल मैनेज़र ने बताया कि ऐसा प्रतीत होता है कि यह रेगी करके घटना को अंजाम दिया क्योंकि चोरों को यह पता था कि किस बैग में समान रखा हुआ है घटना के संदर में परिजन ने बताया कि महरास चोरागरा से बरवधू आये हुए थे दोनों ने ब्रिंदवन धाम में शादे कने का मनमनाय था मगर ब्रीज में चोरों के मनोबल जादा बड़े हुए हैं और गेस्ट हाउस में सुरक्षा का कोई मापदन नहीं है कोई भी बारी आकर शादी सामारों में शामिल हो गया और घटना को अंजाम दे दिया हमने पुलिस से मांग की कि चोरी हुए पुरे सामार हमें वापस जराने की किरपा करें आज तो शर्मा की रिपोर्ड रात को जो घटना हुई थी कि उसमें भंसन चल रहा था और लड़ी पक्ष जैसे माताजी स्टेज पर चड़ी वो फोटो किचाने के लिए अपना बारी था जिसमें माताजी पता थी एक मोगाईल की था तो उन्होंने वो मोगाईल मतलब परस है जो अपने पीछे रख दिया जैसी उन लड़कों ने इसा प्रतित हो रहा है तो मेंड के इटे लिए अपने लोगों परंती जैसे माताजी फोटो किचाने के लिए चड़ी है तो पीछे से स्टेज पैसे जाती हो टेकर है जो हम आपको अब परेजों कराएं जो अब पीछे से गए हुए है वो फोटो किचा गिए उनके पीछे से पहे भी था दो लड़की एक रखा उस्ताइ एक बहुत बड़ी चोरी ही घड़ना होगी है इस होटल का नाम है तेज राम ध्रमपाल चेरिटेबर ट्रस्ट चड़िगार अरोपर है इस टेज पर जिस वर्मार का कारिकरम चला था लड़के की साली जो है उसके आत में बैख था बहुत बड़ा उसमें सोने के जेवरात बहुके और एवं कुछ कैस थी मुबाइल था अग्याद दो चोरो द्वारा मात्रत तीन मिलेटर में जो है उस बैख को चोरी कर लिया गया और बड़ी साफधानी से निकल भी गए हमें दुख इस बात का है तो गेट पर चौकीदार के होते हुए और मैनिम्मेंट की कुछ होटल की कमी की वज़ेते हैं इतनी बड़ी वात है हाना कि पुलिस को में तदा की रात को आई थी और पुलिस ने सर्च भी किया मोबाइल तो चर्टक उन्हें मिला तक पुलिस गई लेकिन कोई भी अभी तक बराबनी नहीं हुए है अंदर मोबाइल भी था कितने का अंद प्रशाशन से यही है अन्रोथ जल्द से जल्द इसका जो है फुलासा करें और चोरों को पकड़ कर जिससे माल की बराम भी करें लेकिन माल भी हमें 100% की जिए